राष्ट्रिये शेक्षिक अनुसंधान एवं प्रशेक्षन परिशत की केंद्रिये शेक्षिक प्रध्योगी की संस्थान की रेडियो प्रभाग द्वाराप्रस्तु थे नबोदे विद्ध्यालेओं की छटी कक्षा के विद्ध्यार्थियों के लिए इतिहास की सहायक सामग्री के रूप में कारिक्रम हडपा संस्कृति आज से कोई चार हजार साल पहले हमारे देश के पश्चिमी हिस्से में कुछ बड़े बड़े नगर बसे हुए थे इन ही में से एक प्रमुख नगर था मोईन जोदडो मोईन जोदडो यानी मुर्दों का टीला जाहिर है कि जिस समय ये नगर फल फूल रहा था तब इसका नाम मोईन जोदडो नहीं रहा होगा कुछ और ही रहा होगा पर यहां की चोड़ी सडकें विशाल अन्न भंडार और सरोवर ऐसे ही रहे होंगे यहां के रहने वालों का व्यापार दूर विदेशों तक फैला था वे शान्ति प्रिय और कलात्मक रूचि के लोग थे उनकी लिपे अभी तक सर्वमान्य धंग से पढ़ी नहीं जा सकी है लेकिन उनके अनेक नगरों की विस्तरित खुदाई की गई है जिससे वहां के जन जीवन पर काफी प्रकाश पढ़ता है उसी आधार पर प्रस्तुत है एक कालपनिक कथा क्या यही प्रसद्ध व्यापारी शिमुक की दुकान है जी हाँ यही है और मैं ही हूँ शिमुक कहिए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ जी मैं लोथल नगर का एक व्यापारी हूँ उदंग रुई बेचने यहां आया था मैंने सुना था आपके पास धातू की बनी एक से एक सुन्दर वस्तुए हैं बस देखने के लोब से चलाया हाँ हाँ आग्या कीजिक क्या दिखाऊं धातू के हत्यार औजार क्या फिर मूर्तियां आभूशन कोई सुन्दर सी मूर्ति दिखाए हाँ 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 यह देखिए कांसे की बनी हुई नर्तकी कमर पर हाथ रखे ऐसे खड़ी है मानू नाचते नाचते पल भर के लिए हाँ अच्छी तो है मगर अच्छा इसे छोड़िए यह हार देखिए अभी दो दिन पहले ही बनकर तयार हुआ है सोने की पत्तियों के बीच क्रीमती पत्थर के कितने सुन्दर फूल गड़ है कारीगर ने वाकई बहुत सुन्दर है तो ठीक है इसे ले जाए मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि यहां से दिल्मन तक ऐसा सुन्दर हार किसी और व्यापारी के पास नहीं होगा वो तो ठीक है पर यह तो काफी महंगा होगा दरसल मैंने अपनी रूई बेचकर उसके बदले आपके नगर से अनाच खरीद लिया है अब मेरे पास इस हार को खरीदने ला अगली बार दे दीजेगा मगर अब इसमें अगर मघर की क्या बात है आपके पास आपकी महर तो होगी ही जी हां वो तो मैं हमेशा अपने कमर बंद में रखता हूं तो फिर ठीक है अपने इस सौदे की बाबत मिट्टी की पाटी पर लिखवा कर अपनी अपनी महर लगा द है जब आप अगली बार यहां आएं तो रखम चुका दीजेगा ठीक है मुझे मन्जूर है शुपन अरे ओ शुपन आया वाले यह लोथल नगर के बड़े व्योपारी है उदंग इन्होंने यह सोने का हार खरीदा है पर इसकी कीमत यह अगली बार देंगे अब तुम जटपट मिट्टी की पाटी तैयार कर उस पर इस सौदे की बावत लिखो और उस पर यह यह मेरी मोहर और यह इनकी मोहर लगा कर ल आयो दंग आप तब तक यहां आराम से बैखिए क्या पार्टी तैयार करने में देर लगेगी हाँ कुछ देर तो लगेगी क्या आप जल्दी में हैं नहीं कोई विशेश जल्दी तो नहीं है मेरा जहाज अन भंडार के पास रुका हुआ है अनाच की लदाई चल रही है मै इस बीच नगर घुमने निकला था सोचा था सरोवर तक जाओंगा देश-विदेश के समाचार मिल जाएंगे पर सामने आपकी दुकान देखकर रुक गया हमारे लोथल तक भी आपकी दुकान की सुन्दर वस्तूओं की बड़ी ख्याती है अच्छा तो सरोवर देखने के सरोवर योग योतियों के मिलने जुलने की जग है आज पूरे चंद्रमा की रात है विशेश पर्व है आज तो वहां नजाने कितने विवहात है होंगे कितने व्यवपारिक सौदे तै होंगे मेरी पत्नी और बेटी भी वहीं गई हुई है चलिए मैं भी आपके साथ चलता अहां चलिए मां आज पानी बड़ा थंड़ा था मां जाकर कपड़ी बदल लो बोधा नहीं तो ठंड लाए जाएगी जाती हूं मां कोट्री भी तो खाली हो मां मां वो देखो पिता जी आ रहे है अरे उनकी साथ वो सुन्दर युवग कौन है पहली तो कभी नहीं देखा हलो कोट्री खाली हो गई आप तुम पहले कपड़ी बदल आओ सुन्दर युवग को बाज में देख लेना मां जाती हूं इधर से आई उदंग जी आई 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 जी इनसे बिलो यह मेरी पत्नी है और यह है उदंग लोथल के बड़े व्योपारी नमस्कार नमस्कार बोधा नहीं दिखाई दे रही क्या आप तक नहा रही है नहीं कपड़े बतल ले गई है आ रही होगी ओ और सुना यहां की क्या समाच आ रहा है कौन-कौन आया है मैंने आप से कहा था था ना कि मेरी एक सहेली का बीटा बहुत अच्छा कारीगर है उपर ले शेयर के कई बड़े-बड़े मकान और हवेलियां उसकी निगरानी में बने है हाँ हाँ याद आया वो भी यहां है मैं उसे बुला कर लाते हूं आप स्वें बाद कर लीजें अहां ठीक है बुला ला आप क्या कोई हवेली बनवा रहे हैं हम इरादा तो है अभी तक हम लोग व्यापारियों और कारीगरों की निचली बस्ती में रहते आ हैं अब मैंने शहर के एक पुराने धनी वेपारी के हवेली खरीच लिए और उसे अपनी इच्छा नुसार फिर से बनवाना चाहता हूं यह मेरे पती है वेपारी शमुक नमस्कार प्रसन्ने रहो अरो तुम्हारी उम्र तो बहुत कम है इतनी छोटी सी उम्र में ही तुमने कारीगर के र शारा देखा भालाई है जी उसमें आगन का कुवा बिल्कुल तूट फूट गया है उसे पक्का करवाना है उसके अलावा मवेश्यों के लिए मुझे एक और प्रवेश्दवार चाहिए जिससे मुख्य द्वार पर गंदगी नो जी मवेश्यों के रहने की जगे भी पक्क का फर्ष मिच्वाना है उपर की मंजिल पर कम से कम दो नहान घर बनवाने हैं जिनके फर्ष और नालिया पकीटों के बने हुए हो मेरे कमरे में बड़ी बड़ी खिड़किया होनी चाहिए जिन से मुख्य सड़क दिखती हूँ लो बई हमारी लाड़ी बेटी की हो कल मेरी दुकान पर आकर आवज्शक सामाल लिखवा देना दो चार दिन में सम्मगा दूंगा बस फिर तुम काम भी शुरू कर देना जी बहुत अच्छा मैं कल सवेरे दुकान पर आचाओंगा अच्छा नमस्कार नमस्कार पिता जी आपने अपनी मेहमान से मेरा नमस्कार नमस्कार लोथल में ही तो वो जहाजों की गोदी बनाई गई है न तो उसका पानी गोदी में भर जाता है और बड़े बड़े जहाज भी अंदर चले जाते यह तो ठीक ही सुनाए आपने पर एक बात बताईए जब जुआर के बाद भाटा आता है तब तो पानी घट जाता है तो वो जहाज कीचर में धस नहीं जाते नहीं, गोदी में पानी को रोके रखने की व्यवस्था है जुआर का पानी अंदर आने के बाद उसके बाहर निकलने का रास्ता बंद कर दिया जाता है तब ही भाटे के समय पानी कम हो जाने पर भी जहाज काफी पानी में सुरक्षित खड़े रहते है तो ये गोदी बनवाने का खयाल आप लोगों को कैसे आया दरसल हमारे शहर का व्यापार के क्षेतर में इतना नाम तो था नहीं कि दूर देश के व्यापारी वहां तक आते हमारे यहां सिंदु जैसी चौड़ी और गहरी नदी भी नहीं है कि उसमें बड़े जहाज चल सकते लेकिन हमारे यहां कपास की खेती बहुत अच्छे होती है हमारे कारिगर मिट्टी के बरतन भी बहुत अच्छे बना लेते हैं फिर उत्तरपूरब में खेतड़ी से अच्छा तामभा भी निकलता है इसलिए लोथल के लोगों ने मिल जुलकर ये गोदी बनवाई जिससे हम भी व्यापार में प्रगति कर सकें और क्या-क्या है आपके लोथल में मेरी बेटी को दूर शेहरों के बारे में जानने की बड़ी लाल सा रहती है यह तो बड़ी अच्छी बात है जरा सुनी क्या बात है आपके मित्र ने बोधा के लिए जिस लड़के की बात कही थी वो भी आज यहां आया हुआ है उससे मिलेंगे नहीं हां लेकिन उदंक वो तो बोधा से बात कर रहे है चलिए इतने हम लोग उसे देखाते हैं अच्छा बोधा जी पिता जी मेरे मेहमान का ध्यान रखना मैं और तुम्हारी मां अभी आते हैं हां ठीक है पिता जी आईए हम उधर चल कर बैठते हैं हां चलिए अच्छा तो आपका लोथल भी साफ सुत्रा शहर है हां आपके शहर जैसा भवे तो नहीं है लेकिन चोडी सडके हैं पकी नालिया है और नालियों के बीच बीच में कूडा जमा करने के लिए गहरे गठे भी है अच्छा इस मामले में दिलमन बिल्कुल उल्टा है क्या आप दिलमन भी गए हैं हां व्यापार के सिलसिले में गया था वहां के लोग सफाई का जरा भी ध्यान नहीं रखते काश मैं भी दूर-दूर देशों की यात्रा कर सकती व्यापार के तौर तरीखे सीख सकती लेकिन मा कहती है ये सब तेरे काम नहीं है क्यों? अगर आपकी व्यापार में रूची है तो इसमें बुराई क्या है? आपके पिता तो स्वय में एक बड़े व्यापारी है आपको सब सिखा सकते हैं लेकिन वो तो बस इसी कोशिश में है कि कोई उप्यूक्त वर तलाश करके मेरा विवाह कर दे हो सकता है विवाह के बाद आपको यात्रा करने और व्यापार सीखने का अफसर मिल जाए क्या हमालो बोधा अरे बोधा तुम यहां हो हम तुमें सरोवर के निकार ढून रहे थे वो हम लोग बात करते करते इधर निकला है अच्छा अच्छा आप मात्री देवी के दर्शन करना चाहते हो तो चले आपकी बेटी कह रही थी कि उनकी व्यापार में बड़े रुच्छी है फिर आप अरे छोडिये भी व्यापार करना भी कोई लड़कियों का काम है नहीं नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है मैंने दूर देशों की यातरा की है कई देशों में इस्त्रियां इस तरह के काम करती हैं क्यों आप इस्तिर फ्री लड़की का दिमाग खराब कर रहे हैं पिता जी ये सब करेगी तो फिर इसका विवा कैसे होगा आप ऐसा वर तलाश कीजिए जो इन्हें ये सब करने की स्वतंतरता दे फिर तो हो चुका विवा अरे ऐसा वर कहा मिलेगा अब अब ये इतना कठिन भी नहीं है देखिए मुझे ही लीजिए मैं बहुत दिनों से ऐसी पत्नी के तलाश में हूँ जो अपने गहनों कपड़ों के अलावा भी कुछ सोचती समझती हो यानि आप आप दिवाहित नहीं है नहीं तो फिर वो हार आपनी किसके लिए लिया है वो अपनी भावी पत्नी के लिए ओ अच्छा जी यदि आपको अपत्ति नहों तो तो मैं आपकी बेटी से आप ये निर्णे कुछ जल्दी में नहीं ले रहें जी नहीं जल्दी नहीं करूंगा तो शाह देर हो जाएगी क्यों बेटी तुम्ह क्या विचार है इड़र सुनो तो क्या बात है उदंक लोथल हैं और विवाही थे हां यह सब आप मुझे बता चुके हैं यह अपनी बोधा से विवा करना चाहते हैं क्या सच क्यों बोधा लगता है बोदा को अपना मन पसंद साथी मिल गया है है मात्र देवी की कृपा है चलिए हम सब चल कर उनके दर्शन करें आओ बोधा चलो मा आओ बेटा आईए चलिए इस कल्पित कथा में दो स्थानों का उल्लेख किया गया है लोथल और दिल्मन ये दोनों स्थान कल्पित नहीं है मोयन जोदडो और हरपपा के अलावा और भी बहुत से नगर प्रकाश में आए है जिन में रूपड, काली बंगा, रंगपुर, लोथल, भगत्राव आदे प्रमुख है गुजरात के लोथल नामक स्थान की खुदाई से ये पता चलता है कि यहां गोदी थी, जहां समुद्री जहाज आकर रुकते थे यहां एक ऐसे जलमार का प्रबंध किया गया था जहां जुआर के समय समुद्र का पानी भर जाता था उसके बाद फाटक बंद करके उस पानी को वहीं रोक लिया जाता था जिससे बड़े जहाज भी इस गोदी में लंगर डाले खड़े रह सके इस तरह लोथल व्यापार का एक प्रमुख केंद्र था जिन दिनों भारती उप महा दुईब में हडपा संस्कृति का विस्तार हो रहा था उन्ही दिनों मैसोपॉटामिया में सुमेर सभथा पनप रही थी खुदाई में ऐसी व्यापारिक महरे मिली हैं जिनसे पता चलता है कि मेसोपुटामिया से हमारे व्यापारिक सम्बंध थे। मेसोपुटामिया में एक राजा था जिसकी राजधानी अक्काद थे। वहाँ दिल्मन नामक शहर से जहाज आया जाया करते थे। दिल्मन को आज का बाहरेन माना जाता है। हडपा संस्कृती अभियाव सुन रहे थे ये कारिक्रम। आलेक डॉक्टर शुब्रा शर्मा, विशे संयोजन मम्ता गुप्ता, कलाकार नीरश शर्मा, जैमिनी कुमार, वीना हूरा, कमला कुमारी चोपडा, अभै भारगव, सुरेंद्र सेठी और मन्जु मैनी, ध्वन्यांकन सतीष्ट लाळे तथा निर्माण एवं प्रस्तुत वन्दना निगम